नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करती हूं दोस्तों हमारे शाष्टर में घर को मंदर की तरह माना गया है इसलिए अपने घर की देखभाल पवित्र मंदर की तरह करनी चाहिए आज हम आपको पांच ऐसी चीजों के बारे में बताना चाहते हैं जिनके होने से आपका घर खुशियों से भरा रहेगा अगर आप अपने घर को सकरात्मक उरजा से भरा हुआ रखना चाहते हैं तो आपके घर में इन चीजों का होना बहुत जरूरी है आईए जानते हैं कौन सी हैं वह चीजें यदि आपने इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप और भी जानकारी वाली वीडियो देख सकें पहली चीज है मंदर दोस्तों पहली और सबसे महत्वपूर्ण चीज है मंदर आपके घर में आपके इष्ट देव का मंदर अवश्य होना चाहिए और आपको नियमित रूप से पूजा और आरती करनी चाहिए सुभा जल्दी उठकर इसनान करने के पश्चात धूप बत्ती जलाकर पूजा आरंब करनी चाहिए ऐसा करने से आपके घर में सकरातमक उरजा का प्रभाव बना रहेगा आर्टी और घंटी की आवाज से घर का महौल पवित्र हो जाता है दूसरी चीज है पक्षियों के लिए आनाज घर आपके घर के बाहर आगन में या चछत पर पक्षियों के लिए अनाज घर जरूर होना चाहिए इससे हमेशा घर में मौझूद पक्षियों की आवाज हमेशा गूंजती रहती है साथ ही पक्षियों को पानी और अनाज प्रदान करने से पुर्ण्य भी मिलता है इसलिए अपने चछत पर या आगन पर पक्षियों के लिए अनाज घर अवश्य रखें ऐसा करने से आपका भाग हमेशा आपका साथ देगा तीसरी चीज है फलों की टोकरी अपने घर के अंदर एक फलों की टोकरी होनी चाहिए जिसमें पके हुवे फल रखना चाहिए इससे आपके घर के सदस्यों में भी जगडा नहीं होगा घर के सदस्यों में प्रेम बढ़ेगा सभी समझदारी से बरताव करेंगे साथ ही परिवार के सभी सदस्यों का स्वास्ते हमेशा ठीक रहेगा चोथी चीज है पॉंड घर के आगन में पानी से भरा हुआ एक टैंक होना चाहिए जिसमें जली, पौधे, कचवे एबं मचली जरूर रखें और उनकी देख भाल करें ऐसा करने से आपको धन का लाब हो सकता है कचवा धन समपत्ती का प्रतीक माना जाता है इसे रखने पर धन समपत्ती सारी मुश्कलें समाप्त हो जाएंगी साथ ही उस टैंक में अगर आप गोल्ड फिश रखेंगे तो सोने पर सुहागा पाचवी चीज है बैंबू का पौधा अगर आप अपने घर में हमेशा सुक समरिब्धी लाना चाहते हैं तो घर में बैंबू का पौधा होना चाहिए जितनी ज्यादा बैंबू स्टिक होंगी उतना अधिक लाब होगा तीन स्टिक वाला बैंबू का पौधा घर में रखने से सुक समरिब्धी आती है तो दोस्तों यह थी वह पाँच चीजें जो घर में अवश्य होनी चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करती हूँ हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताकि और भी जानकारी वाली वीडियो देख सकें धन्यवाद